नमस्कार दोस्तों, आपका Prayas A True Way Of Learning में बहुत बहुत स्वागत है। मैं मीतू सिंह आपके सामने फिर से हाजिर हूँ अपने नए वीडियो के साथ, जो मैंने लिया है क्लास सेवन के history chapter number one The Medieval Period. दोस्तों, इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और मेरा वादा है कि आपको सारे क्वेश्चन आंसर्स और समरी बिल्कुल अच्छे से समझ में आएंगे, क्योंकि मैं आपको English और Hindi दोनों में कन्वे करूँगी। तो दोस्तों, मेरे वीडियो को ज़रूर देखिएगा और इसे स्टॉप नहीं कीजिएगा। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं क्वेश्चन आंसर्स और समरीज की। मध्ययुगीन युग जो है वो विभिन्न राज्यों के बीच में शक्ति पाने के लिए संघर्षों पर आधारित था। इसमें जो मुख्य राज्य थे वे थे उत्तर में राजपूत राज्य और दक्षिण में चोल राज्य। और जो आक्रमणकारी थे वे थे तुर्क, अफगानी और मुगल्स। इनका आक्रमण जो है शक्तियाँ पाने के लिए उनके बीच में हो रहा था। बात करें हम व्यापार की, तो सबसे पहले यहाँ पुर्तगाली आए थे, यानी कि पोर्तुगीज, और उसके पीछे पीछे अंग्रेज़ी, डच और फ्रांसीसी आए थे, यानी कि English, डच और फ्रेंच पीपल। इसमें जो है मुख्य रूप से अंग्रेज़ और फ्रांसीसी ही मुख्य प्रतिद्वंदी थे व्यापार में, यानी कि English और फ्रेंच पीपल। इस युग में कुछ कौशल भी विकसित हुए, जैसे कार्टोग्राफी, ये अरब और यूरोपियंस के द्वारा लाया गया था। कार्टोग्राफी है जो वो मैप मेकिंग नॉलेज था, यानी कि नक्शा बनाने का ज्ञान। इस युग की जो प्रशासनिक व्यवस्था थी वो बहुत जटिल थी, इसलिए हमें उस समय सारी चीज़ों को संरक्षित करने की ज़रूरत पड़ी। अभिलेखों के रखरखाव पर भी ध्यान दिया गया। इस युग में दो ट्रैवलर्स आए थे, अलबरूनी जिसने भारत पर किताब अल हिंद किताब लिखी थी और इब्न बतूता चौदहवीं शताब्दी में आया था। मध्ययुगीन युग में Sanskrit और जो पर्शियन लैंग्वेज है ये ऑफिशियली बोली जाती थी, यानी ऑफिस कार्यालय में इसका प्रयोग होता था। और बाकी रीजनल लैंग्वेजेस थी, प्रादेशिक भाषाएं जैसे तेलंगनी, गुजरी, काश्मीरी, सिंधी एंड अवधी। उस समय रिकॉर्ड्स में कुछ प्रॉब्लम्स हो रही थी जिसको हिस्टोरियंस को पढ़ने में बहुत प्रॉब्लम हो रही थी, क्योंकि जो स्क्राइब्स थे पहले के, जिनकी पोस्टिंग होती थी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स की कॉपी करने की, वो उसकी लैंग्वेज हमेशा बदलते रहते थे। इसकी वजह से इतिहासकारों को उन्हें पढ़ने में दिक्कत होती थी। इस समय कुछ राजनीतिक समूह भी उभर कर आए थे, जैसे राजपूत, जाट्स, अहोम, सिख्स एंड मराठास। इसके पश्चात कुछ सामाजिक समूह जातियों में परिवर्तित हो गए, जैसे क्षत्रिय, कुछ भूमिपति थे, कुछ जंगल के निवासी आदि। कुछ ऐसी जातियों का निर्माण हुआ जिनका सेम प्रोफेशंस होता था, एक ही उद्योग, इनका एक ही धंधा होता था। उस समय जो है युग में एक परिवर्तन तब हुआ जब विदेशियों से परस्पर क्रिया हुई। उसके पश्चात इंडिया में चाइनीज़ सेरिकल्चर आया, यानी कि चाइनीज़ रेशम उत्पादन, पर्शियन वाटर व्हील का उपयोग होने लगा और कुछ सब्जियों के प्रोडक्ट्स भी तुर्कों द्वारा लाए गए। उस समय दो ही मुख्य धर्म थे, हिंदुइज्म और इस्लाम। हिंदू क्या, हिंदू में क्या था, हिंदुओं में आ, मंदिर बनाना, मूर्ति की पूजा करना, और इस्लाम जो है सिर्फ एक भगवान को मानता था।
और कुछ जो है भक्ति मूवमेंट्स भी हुए और सूफिज्म भी इसमें आया। सूफिज्म वो था जब वो हिंदुओं से प्रेरित होकर मुस्लिम्स में कुछ परिवर्तन हुए तो वो सूफिज्म कहलाया, और जब हमने भक्ति का मार्ग अपनाया तो ये भक्ति मूवमेंट कहलाया। इस प्रकार ये थी समरी। अब हम चलते हैं नेक्स्ट एक्सरसाइज पर। चलिए तो हमारी नेक्स्ट एक्सरसाइज है आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस, यानी कि प्रश्नों के उत्तर दीजिए। मैं आपको इसको Hindi में भी समझाते चलूँगी जिससे आपको इसको समझाने समझने में बहुत आसानी होगी। तो हमारा क्वेश्चन नंबर वन है which period of Indian history is called the medieval period, यानी कि भारतीय इतिहास का कौन सा काल मध्ययुगीन युग कहलाता है। The period around the eighth century AD is called the medieval period, यानी कि भारतीय इतिहास का जो आठवीं शताब्दी का समय है वो मध्ययुगीन युग कहलाता है। तो चलिए हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। How did the Muslim invasions of the later medieval period affect Indian culture? इसका अर्थ ये है कि गत मध्ययुगीन युग यानी कि जो बीत चुका था, लेटर मीडिवल पीरियड में जो मुस्लिम्स द्वारा आक्रमण हुए थे उसने भारतीय संस्कृति को कैसे प्रभावित किया। मुस्लिम्स के आक्रमण के पश्चात जो है मुस्लिम साम्राज्य बिल्कुल उत्थान पर था और उनके शासन में जो है उनके अंडर कंट्रोल में सारी चीज़ें आ गई थी। और जब वे Islamic customs Indian affected Indian culture, यानी इस्लामिक कस्टम्स जो थे उनके इस्लामिक रीति रिवाज, उससे जो है भारतीय संस्कृति बहुत प्रभावित हुई, क्योंकि शासन भी उनका चल रहा था तो नीति भी उन्हीं की चल रही थी। हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री है name some European countries that began direct overseas trade with India in the medieval period, यानी कुछ यूरोपियन कंट्रीज़ के नाम बताइए जिन्होंने मध्ययुगीन युग में भारत के साथ डायरेक्ट यानी प्रत्यक्ष समुद्री व्यापार शुरू किया था। तो इसका आंसर है Portuguese, the English, the Dutch and the French, यानी पुर्तगाली, अंग्रेज, डच और फ्रांसीसी। क्वेश्चन नंबर फोर है how did the science of cartography come to India, यानी कि जो कार्टोग्राफी का विज्ञान था वो भारत में कैसे आया, यानी नक्शा बनाने का विज्ञान जो है it comes to India through the Arabs and the Europeans who undertook long journeys over land and sea, यानी कि ये भारत में जो है अरब और यूरोपियंस द्वारा आया था जिन्होंने लंबी यात्राएँ भूमि और समुद्रों की की थी। क्वेश्चन नंबर फाइव हम देखते हैं name five regional languages that come that came into wide use in medieval India, यानी कि पांच प्रादेशिक भाषाओं के नाम बताइए जो कि मध्ययुगीन युग में बहुत ज़्यादा तौर पर यूज़ किए जाते थे। आंसर है तेलंगनी, कन्नड़, सिंधी, कश्मीरी एंड गुजरी, ये सारी भाषाएं थी। हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स है how were forest dwellers absorb into the caste system, यानी कि जो जंगल के निवासी थे वो हिंदू सिस्टम में, अरे माफ़ कीजिएगा, वो कास्ट सिस्टम यानी जाति व्यवस्था में कैसे समाहित हो गए। जो जंगल के निवासी थे उन्होंने खेती को चुना और वे शूद्र कास्ट में काउंटेड होने लगे। इस प्रकार ये जाति व्यवस्था में आ गए। चलिए चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर सेवन पे। How did the absorption of tribal groups into Hindu society affect Hindu religious worship, यानी कि जो कबीले के समूहों का जो हिंदू धर्म में समावेशन हो गया तो इसके पश्चात हिंदू धर्म समाज की पूजा में क्या प्रभाव पड़ा।
तो After the absorption of tribal groups, building temples to their gods and goddesses became an important activity among Hindu among Hindus. यानी कि इनके समावेशन होने के पश्चात, यानी जब कबीले के समूह हिंदू समाज में समाहित हो गए, उनका मिश्रण हो गया, सम्मिश्रण हो गया, तो इनकी जो है महत्वपूर्ण गतिविधि क्या थी? देवी देवताओं की पूजा करना और मंदिर बनाना, हिंदुओं की ये गतिविधि बन गई थी। Question number eight, what is meant by bhakti, यानी भक्ति का क्या अर्थ होता है? Answer, bhakti in the devotion to God without the help of any middle man, यानी भक्ति जब हम भगवान की भक्ति करते हैं बिना किसी की मदद के, ये जो है भक्ति कहलाती है। Question number nine, who brought Islam to India, यानी भारत में इस्लाम कौन लाया था? आंसर है Islam was brought to India by Arab traders, यानी कि अरब व्यापारियों द्वारा इस्लाम भारत में लाया गया था। चलिए अब हम कुछ, अ, और भी क्वेश्चन देख लेते हैं। Question number ten, why did the Indian kingdoms of the early medieval period rise and fall frequently? इसका अर्थ ये कि भारत में जो भी राज्य थे उनका बहुत ही शीघ्रता से क्यों उत्थान और पतन हो रहा था, क्या कारण था इसका? In medieval period Indian kingdoms rise and fall frequently because it was based on power struggles among regional kingdoms of both North and South India. तो ये, अ, क्यों हो रहे थे? क्योंकि शक्ति पाने के लिए उनके बीच संघर्ष हो रहा था, इसीलिए फ्रिक्वेंटली जो है ये शीघ्रता से कुछ, अ, किंगडम जो है रा-, उत्थान पर थे, कुछ जो है पतन की ओर थे। जैसे कि, अ, रीजनल किंगडम्स के बीच में हो रहा था, प्रादेशिक राज्यों के बीच में नॉर्थ और साउथ इंडिया के बीच में संघर्ष हो रहा था। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, why was the need for keeping record strongly felt during the medieval period, यानी कि मध्ययुगीन युग में रिकॉर्ड्स रखने की बहुत ही स्ट्रॉन्ग फीलिंग क्यों आ रही थी, इसकी बहुत ज़रूरत क्यों पड़ी? In the medieval period there were elaborate systems of administration and the trade was on a large scale among crafts, religious and cultural activities, so there was need of keeping records. यानी कि मध्ययुगीन युग में जो है प्रशासन जो था, यानी कि जो भी जिनके द्वारा भी शासन चलाया जाता था, वो बहुत ही जटिल था, बहुत ही कठिन था और एक लंबे स्केल पर जो है व्यापार हो रहा था बहुत, तो उसको जो है और इसमें व्यापार में जो है क्राफ्ट, रिलीजियस चीज़ें थी, धार्मिक चीज़ें थी, कुछ सांस्कृतिक गतिविधियाँ थी, तो उनको जो है संरक्षित करने की ज़रूरत पड़ी, उनका रिकॉर्ड जो है रखना पड़ा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, write briefly on the jatis that emerge in medieval India. तो हमें जो उन जातियों के बारे में बताना है जो मध्ययुगीन युग में उभरी थी। The jatis that emerge were Kayasthas in medieval India. तो कायस्थास एक जाति थी जो कि उस समय उभरी थी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, what is Islam, when and where did it rise, what is it based on. यानी इस्लाम क्या है, इसकी कब और कहाँ शुरुआत हुई थी, कहाँ पे शुरू हुई थी और ये किस पर आधारित है। तो आंसर है, इस्लाम जो है मुस्लिम्स का एक धर्म है और इसकी शुरुआत जो है अरेबिया में हुई थी सातवीं शताब्दी में।
और ये अरब ट्रेडर्स के द्वारा लाया गया था, अरब व्यापारियों के द्वारा। और ये जो है एक भगवान पर आधारित है, एक भगवान के विश्वास पर जो कि अल्लाह है, और जो प्रोफेट मोहम्मद थे, पैगंबर मोहम्मद, उनकी शिक्षा पर केंद्रित थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है व्हाट इज़ सूफिज्म। तो देखिए सूफिज्म क्या है, कुछ मुस्लिम आए, देखिए कुछ मुस्लिम जो है हिंदुओं से प्रभावित होने लगे, जैसे ग्रीक, बुद्धिस्ट, जो उनके धार्मिक विचार से उनसे उत्प्रेरित होने लगे और इस प्रकार इस भावना की उत्पत्ति हुई जिसे हम सूफिज्म कहते हैं, और ये भाईचारे पर आधारित था। तो चलिए हम नेक्स्ट देखते हैं अपना exercise fill in the blanks. Number one है dash was a twelfth century cartographer from Morocco. तो मोरक्को का कार्टोग्राफर कौन था बारहवीं शताब्दी में? अल अदरीसी। चलिए हम बढ़ते हैं आगे। सेकंड है what Kitab al Hind is to Al Biruni dash is to Ibn Battuta. यानी कि किताब अल हिंद जो है अलबरूनी ने लिखी है, तो इब्न बतूता ने क्या लिखी? रिहला। चलिए नंबर थ्री की तरफ बढ़ते हैं। Historical paper documents are preserved in dash. यानी कि जो ऐतिहासिक कागजात थे वो किन रूपों में हम संरक्षित करते थे? आर्चिव्स में। Number four, most scholars and officials in medieval India wrote either in dash और इन डैश लैंग्वेजेस। तो दो लैंग्वेजेस थी ऑफिशियल, तो जो स्कॉलर्स थे, विद्वान थे ऑफिस में, ऑफिस की बात हो रही है, तो वो या तो संस्कृत में लिखते थे या पर्शियन लैंग्वेजेस। तो यहाँ पे होगा संस्कृत और in Persian languages. Number five है in the later medieval period Hindustan refer to all of India except dash India. इसमें होगा एक्सट्रीम इंडिया, क्योंकि भारत के एक सिरे को छोड़कर सारी चीज़ों को जो है सारे भागों को हिंदुस्तान कहते थे। नेक्स्ट हमारा है number six, the Kayasthas were dash by profession. तो कायस्थास का काम होता था डॉक्यूमेंट्स की कॉपी बनाना, यानी कि scribes, scribes by profession. Number seven, after Prophet Muhammad death the Muslim community split into two major sects dash and dash. तो मैंने बताया था आपको कि जो पैगंबर मोहम्मद थे उनकी मृत्यु के बाद मुस्लिम समाज दो भागों में बट गया था, तो वो होगा Shia and Sunni. Number eight, the dash school of Islamic law became popular in India. तो सबसे पॉपुलर उस समय कौन सा स्कूल था इस्लामिक कानून का? हनफी, यहाँ पे हनफी होगा। चलिए हम बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट एक्सरसाइज की तरफ। नेक्स्ट हमारी एक्सरसाइज है state whether the following statements are true और फॉल्स, यानी कि स्टेटमेंट्स जो दी, नीचे दिए गए हैं वो गलत हैं या सही हैं। नंबर वन है the medieval period began almost at the same time in India and Europe. यानी जो मीडिवल पीरियड की शुरुआत हुई थी क्या वो भारत और यूरोप में एक थी? नहीं, बिल्कुल ये गलत है, यहाँ पे फॉल्स होगा। सेकेंड है the first European traders to come in India by sea in the medieval period were English man. तो क्या सबसे पहले जो व्यापारी थे क्या वो English मैन थे? नहीं, ये भी फॉल्स है। पोर्तुगीज आए थे सबसे पहले जो ट्रेडर्स थे, सबसे पहले पोर्तुगीज आए थे, जो ट्रेड स्टार्ट हुआ था।
हमारा नेक्स्ट स्टेटमेंट है in Al Idrisi's map of the world south is at the top and north is at the bottom. यानी कि जो अल इदरीसी का मैप था, संसार का नक्शा, उसमें साउथ ऊपर था और नॉर्थ नीचे, तो बिल्कुल सही है, ट्रू है। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं the members of each jati had to abide by their own caste rules as well as the civic rules of the local government bodies. तो ये बिल्कुल सही है कि जो जो जाति व्यवस्था थी तो उनको वही कार्य करने होते थे जो उनकी जातियों द्वारा निर्धारित किए जाते थे या जो वहाँ की स्थानीय सरकार थी वो निर्धारित करती थी। बिल्कुल ट्रू स्टेटमेंट है। नेक्स्ट बढ़ते हैं। The Portuguese brought the water wheel to India while the Turks brought lychees. क्या ये सही है? पुर्तगाली वाटर व्हील लेके आए थे या तुर्क जो है लीचीज़ लेके आए थे? नहीं, ये फॉल्स है। तुर्क जो है वो पोटैटोज़ और टमाटोज़ लेके आए थे और पोर्तुगीज़ नहीं, पर्शियन वाटर व्हील आई थी। नेक्स्ट हमारा है India came in contact with Islam long before the Muslim invasion, यानी मुस्लिमों के आक्रमण के पश्चात भारत बहुत लंबे समय तक इस्लाम के कांटेक्ट में था। तो ये बिल्कुल सही है, इस्लाम का जो है शासन बहुत लंबे समय तक चला था, तो हम उन्हीं के संपर्क में थे। नंबर एट है the ulema are Islam Islamic customs and laws based on the deeds and words of the Prophet Muhammad. तो क्या उलेमा जो है इस्लामिक रीति रिवाज थे उनके, जो कि उनके कार्यों पर, इस्लाम के कानूनों पर आधारित थे, या प्रोफेट मोहम्मद के शब्द थे? नहीं, ये बिल्कुल गलत है। उलेमा जो है पॉलिटिकल स्पेशलिस्ट होते थे, यानी कि राजनीतिक विशेषज्ञ होते थे। नेक्स्ट हम देखते हैं Sufism was brought to India by Arab traders. क्या सूफिज्म को अरब ट्रेडर्स के द्वारा लाया गया था? ये बिल्कुल गलत है, इस्लाम को लाया गया था, इसलिए ये फॉल्स होगा। हमारा नेक्स्ट और लास्ट एक्सरसाइज है चूज़ द करेक्ट ऑप्शंस, यानी आप ये ऑप्शनल है, एक ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है। नंबर वन, इब्न बतूताज रिहला इज़, तो इब्न बतूता की रिहला क्या है? यहाँ चार ऑप्शन है, a work of religious literature, a travel account, an eulogy, a translated Sanskrit work. Correct answer है अ ट्रैवल अकाउंट, क्योंकि वो ट्रैवलर था और उसने ट्रैवल पर ही लिखा था। नेक्स्ट, अ प्रशस प्रशस्ति इज़ अ, प्रशस्ति क्या है? Writing praising somebody, travel account, historical work, kind of map. तो प्रशस्ति क्या थी जो तारीफ पर लिखी जाती थी? तो नंबर ए होगा इसका option, writing praising somebody. Next हमारा number three, in which part of India was the Gauri language used in medieval times. तो गौरी भाषा जो है एक रीजनल लैंग्वेज थी, ये कहाँ बोली जाती थी? गुजरात, कश्मीर, बंगाल, उत्तर प्रदेश। तो इसका करेक्ट आंसर है गौरी लैंग्वेज जो है बंगाल में बोली जाती थी, तो इसका करेक्ट होगा सी। चलिए number four, a historian may not be able to use an old document directly because, एक इतिहासकार एक पुराने दस्तावेज को प्रत्यक्ष रूप से क्यों नहीं यूज़ करने के योग्य थे, इसका प्रयोग क्यों नहीं कर पा रहे थे?
इसके चार ऑप्शन है the meanings of words may have change over time, the language used in the document may have gone out of use, the script used in the document may have gone out of use, the names of the places mention may have change over time. तो इसका करेक्ट आंसर है डी, यानी कि जो प्लेसेस नेम थे वो पूरे समय बदलते रहें, इसीलिए इतिहासकारों को उनको पढ़ने में दिक्कतें आ रही थी। अब हमारा लास्ट है, after Prophet Muhammad death the Muslim community came to be headed by, यानी कि जो पैगंबर मोहम्मद थे उनके मृत्यु के बाद मुस्लिम समाज किसके द्वारा उनका नेतृत्व किया जा रहा था? तो इसका आंसर होगा द कैलिफ. चलिए दोस्तों, इसी के साथ ही मेरा ये वीडियो यहाँ समाप्त होता है। उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। यदि पसंद आई है तो जल्दी से लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। और दोस्तों मैंने अपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कुछ लिंक दिया है इसके part-1 का, तो उससे आप part-1 भी देख सकते हैं इसका, जिसमें मैंने एक्सप्लेनेशन दिया है उस पोर्शन में। तो दोस्तों बने रहिए मेरे चैनल पर और मुझे यूं ही प्यार देते रहिए और मेरे वीडियो को देखते रहिए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए ताकि दूसरों को भी इसका फ़ायदा मिले। तो मेरी ये आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, इसी के साथ मैं आपसे लेती हूँ विदा। धन्यवाद।